पहले मद्दान फिर जल्पान किया मुख्यमंटरी योगी आदे तिनाथ ने अपने बूत के पहले वोटर बने सीम योगी कहा समवेधाने का धिकारों वा कर्तवियों के प्रती जनता जनारदन में अपार उत्सा जनाकांक्शाओं के आनुरूप विकास कारियों को आगे बढ के पक्ष में करे मद्दान जनपत ने विधानसवाद चुनाव में पढ़ा कुल 56.08 दो प्रतीसत वोट उप जिला निर्वाचन अधिकारी राजिस कुमार सिंह ने दीजानकारी शहर विधानसवाद चेटर में बन सकता है मारजीन का नया रिकॉर्ड सियम योगी आदितिनाथ के प्रत्यासी होने से प्रदेश की सबसे होट विधानसवाद सीट है गुरफपूर शहर इस चुनाव में शहर शेटर के माथे से मिटा सुस्ती का दाग अब तक का रिकॉर् मद्दान जिन्पद में चल रहे है मद्दान के दिस्ट्रिकाते 11 बजे तक हुआ 21.89% मद्दान जिलादिकारी जिलन रशनितकारी ने दीचान कारी गुरफपूर नियूज के वोटिंग विट सेलफी फोटो मुहिम में हजारों हजार लोगों ने बढ़ चल कर लिया हिस्सा उत्साहित मद्दाताओं ने खुल कर रखे अपने अपने विचार कहा गुरफपूर के विकावसकारियों को आगे बढ़ाने की है जरूरत विधानसभा चुनाओ के लिए सभी मद्दान के इंडरो पर सुलक्षा वस्था का किया गया पुक्ता अंतजाम SSP ने कहा मद्दान के इंडरो पर नहीं है किसी तरह की समस्या शांती पूर्वक संपन्य होगा मद्दान ग्रामिर विधानसभा के नागरिकों ने मद्दान में बर्चर कर लिया हिस्सा किया मद्दान कहा हमने बेटी बचाओ के मुद्दे पर दिया अपना वोट वन्टांग्या गाउं के नाग्रकों ने विधानसभाच चुनाओं में बर्षड कर लिया हिस्सा कहा हम लोगों ने वन्टांग्या के विकास के नाम पर किया वोट जनपत में चल रहे सभी नौव विधान सभाच छेतरों के चुनाओं को लेकर मधदान केंद्रों पर रही सुरक्षा वेवस्था के पुखता इंतिजान एडेम फानेंस इमें उब जिला निर्वाचन अधिकारी ने दी जानकारी गुरफपूर में गुरुवार को पाए गया दो नए कुरोना संक्रमित मरीज जिले में अब एक्टिव केस की संख्या हुई 251 सीमों डॉक्टर अशुतोष कुमार दूबेने की पुष्टी और जिला दिकारी जिला निर्वाचन अधिकारी विजे किलन आनन देश एसेसपी डॉक्टर विपिंताइडा ने जनपत के विवे ने विधान सभा के मद्दान केंडरों का ब्रमर सील रहकर लिया जायजा कहा मद्दान केंडरों पर उपस्तित करमचारियों को दिये अवश्य गिसा निर्देश